यस, एक और क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्या है, x की power 3/4 log base 2x का square plus log base 2x minus 5/4 equal to √2। At least one real solution, exactly 3 real solution, exactly one irrational solution और कॉम्प्लेक्स रूट। अब जरा इस क्वेश्चन को हम समझें तो ये क्वेश्चन ये बताता है हमें कि यहां पर log का बेस 2 है, यहां पर भी log का बेस 2 है और यहां √2 है। तो अगर मैं पूरे का ही log ले लूं तो मेरी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। यानी अगर मैं पूरे में ही log ले लूं, ये x की पावर में याद रखिएगा सब कुछ है ना, और यहां पर भी x है। तो आपको क्वेश्चन कुछ ऐसा दिया था, एक बार हम क्वेश्चन को देख लेते हैं। ये देखिए नीचे कर देते हैं, कितने सॉल्यूशन होंगे वो बाद में देखते हैं। अब देखिए क्वेश्चन ऐसा था कि x की पावर पूरा ये पावर में है 3/4 log base 2x का स्क्वायर प्लस log base 2x। दिखने में ये क्वेश्चन ऐसा लग रहा है बहुत टाइम लगेगा, पर ऐसा नहीं है, इक्वल टू √2। अगर मैंने log लिया तो ये ऐसा कुछ हो जाएगा, और बेस 2 के साथ ले लें सभी जगह, तो अगर मैं ऐसा लूं तो बेस 2 x की पावर बोलिए 3/4, ठीक है, बल्कि एक काम करते हैं log base x के साथ लेते हैं, एक और फायदा होगा, ये x x 1 हो जाएगा। तो आपने अगर ये लिया तो आपको मिलेगा 3 बाय, स्टेप समझाने के लिए लिख देता हूं, अगर आप लेते तो बेटा ऐसा मिलता log base x, x की पावर जो दी पावर यहां आ जाती तो 1 हो जाता, तो आप लिखते 3/4 log base 2x ये बचता plus log base 2x minus 5/4 equal to log base x √2, right. अब log base √2 का मतलब है 1/2 log base x √2, वो सॉरी 1/2 log x 2, या हम ऐसा भी बोल सकते थे 1/2 log base 2x, yes और नो। देखिए log base 2x ही दिया है, log base 2x बार बार ना लिखना पड़े, इसको आप y मान लीजिए। तो एक तरह से आपका क्वेश्चन कुछ ऐसा हो गया 3/4 y square plus y minus 5/4 equal to 1/2 y, yes और नो। 4 कैंसिल हो जाएगा, 4 मतलब 2 कैंसिल, तो आप इसका एलसीएम लीजिए तो आपको मिलेगा 3y square plus 4y minus 5, केवल समझाने के लिए के हिसाब से लिख रहा हूं, यहां पर 2/y बचेगा, यानी आप ऐसा भी बोल सकते हैं 3y cube Plus 4y square minus 5y minus 2 equal to 0। अब एक चीज ध्यान से देखिए, अगर y की वैल्यू में 1 रख दूं, 3 प्लस 4 7, 7 माइनस 7 0, यानी y equal to 1 एक इसका फैक्टर है, तो y minus 1 इसका एक रूट भी होगा। यस और नो? अब अगर आप 3y square लाना चाहते हैं तो 3y square का मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो माइनस 3y square, पर यहां पर आपको प्लस 4y square है, तो यहां पर कितना हो जाएगा बेटा, प्लस 7y square. ये फैक्टर बनाने का शॉर्ट तरीका, 7y, ये देखिए फैक्टराइज करने का 3y square, ये शॉर्ट तरीका जो फैक्टर बनाने का तरीका है कि आपको ये पता है कि y equal to 1 इसका एक रूट है, तो y minus 1 इसका फैक्टर होगा। 3 बार लिख दीजिए, बिल्कुल एक बार में हो जाएगा। यहां आएगा आखिरी में 2, यहां आएगा 3y square. अब माइनस 3y square हुआ तो प्लस 7y ले लीजिए, हो गया बैलेंस। तो आपको मिल गया y minus 1 into 3y square plus 7y plus 2 equal to 0। अब इसके भी फैक्टर बहुत इजीली बन जाएंगे। तो आप बताइए इसके जब फैक्टर बनाएंगे तो क्या क्या बनेंगे, एक तो y minus 1 हो ही गया, इसको आप ऐसा लिखते हैं 3y square plus 6y, समझाने के लिए लिख रहा हूं, y plus 2 equal to 0, 3y common then y plus 2, 1 common then y plus 2, तो आपको मिलता y plus 2 into 3y plus 1 equal to 0। यानी फाइनली आपको रूट ऐसे मिलते हैं, y equal to 1, y equal to minus 2, y equal to minus 1/3। अब था क्या ये log base 2x equal to 1, then इसका एंटी लॉग लो तो x equal to 2 ही एक रूट हो गया, नंबर 1। दूसरा log base 2x equal to minus 2, then x equal to 2 power minus 2 यानी 1/4 हो गया दूसरा। तीसरा log base 2x equal to minus 1/3, then x equal to 2 power minus 1/3 या 1/2 पावर 1। अब अगर इसके ऑप्शन पे जाएं तो आप बहुत इजीली बता सकते हैं कि exactly 3 real solution, at least 1 real solution, no तीनों ही रियल है, एग्जैक्टली 3 रियल सॉल्यूशन सही है, एग्जैक्टली 1 इरेशनल रूट ये बोल सकते हो, कॉम्प्लेक्स रूट है ही नहीं, पर एग्जैक्टली 3 रियल सॉल्यूशन आप यहां पर आंसर दे सकते थे, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। Is that clear? Exactly 1 irrational solution की जरूरत, मतलब 1 इरेशनल है पर आप इसको लेंगे तो ज्यादा अच्छा है, क्योंकि इसमें ये क्लियर है कि इसमें क्लियर नहीं कि बाकी सब क्या, तो इसके तीनों रूट्स जो हैं वो रियल है। अगर मोर देन 1 में होता तो हो सकता था। ओके, नोट कर लीजिए क्वेश्चन को।